नमस्कार, इस वीडियो में हम एक नजर आर्थिक सर्वेक्षण पर डालेंगे। वह इसलिए क्योंकि आने वाले कुछ दिनों में 2021-22 से संबंधित आर्थिक सर्वेक्षण को जारी किया जाएगा। आर्थिक सर्वेक्षण Union Budget के लिए संदर्भ या कॉन्टेक्स्ट निर्धारित करता है। यह कृषि, औद्योगिक उत्पादन, बुनियादी ढांचे, रोजगार, मुद्रा आपूर्ति यानी मनी सप्लाई, कीमतों, आयात निर्यात जैसे विभिन्न क्षेत्रों में रुझानों की एक झलक पेश करता है। देश का पहला आर्थिक सर्वेक्षण 1950-51 में जारी किया गया था और अगले 14 सालों के लिए इसे Union Budget के साथ पेश किया गया। 1964 में इस ट्रेंड को बंद कर दिया गया और तब से आर्थिक सर्वेक्षण बजट से पहले आ रहा है। अब इसे बजट से एक दिन पहले रिलीज किया जाता है। अगर हम आर्थिक सर्वेक्षण की बात करें तो आर्थिक सर्वेक्षण परंपरागत रूप से तीन उद्देश्यों को पूरा करता है। पहला उद्देश्य, यह पिछले 12 महीनों में अर्थव्यवस्था के विकास की समीक्षा करता है। दूसरा उद्देश्य, यह प्रमुख विकास कार्यक्रमों के प्रदर्शन को सारांशित करता है। और तीसरा उद्देश्य, यह सरकार की नीतिगत पहलुओं पर प्रकाश डालता है। Economic Survey को तैयार कौन करता है? तो Economic Survey को Chief Economic Adviser या मुख्य आर्थिक सलाहकार के द्वारा तैयार किया जाता है। Economic Survey के तैयार होने के बाद इसे वित्त मंत्री द्वारा अप्रूव्ड किया जाता है। जब अरविंद सुब्रमण्यम ने मुख्य आर्थिक सलाहकार का पद संभाला, तब से Economic Survey दो वॉल्यूम में आ रहा है। इस ट्रेंड को उनके जाने के बाद उनके उत्तराधिकारी के वी सुब्रमण्यम ने भी जारी रखा। आर्थिक सर्वेक्षण के पहले खंड, मतलब ये कि पहले वॉल्यूम में अर्थव्यवस्था के भविष्य की दिशा से संबंधित अध्याय होते हैं। इसके द्वारा Chief Economic Adviser अपने विचारों को सामने रखते हैं। इसके माध्यम से ही Chief Economic Adviser ना केवल आने वाले समय में होने वाली आर्थिक घटनाओं पर अपने विचार रखते हैं, बल्कि सरकार को अलग-अलग परिस्थितियों से निपटने के लिए सलाह भी देते हैं। अब अगर बात करें Economic Survey के सेकंड वॉल्यूम की, तो सेकंड वॉल्यूम में पिछले वर्ष में भारतीय अर्थव्यवस्था में विभिन्न क्षेत्रों में हुए विकास से संबंधित डेटा को प्रस्तुत किया जाता है।
सेकंड वॉल्यूम अर्थव्यवस्था और उसके क्षेत्रों की स्थिति के साथ तात्कालिक मुद्दों मतलब कंटेम्प्रेरी इश्यूज हैं वो, और सांख्यिकीय आंकड़ों मतलब स्टैटिस्टिकल डेटा पर अधिक जोर देता है। पिछले साल का आर्थिक सर्वेक्षण यानी कि आर्थिक सर्वेक्षण 2020-21 महामारी के साये में लाया गया था और इस सर्वे की थीम थी सेविंग लाइफ्स एंड लाइवलीहुड। अब अगर एक रिपोर्ट की माने तो Economic Survey 2021-22 जो आने वाला है, अब 8 साल बाद एक वॉल्यूम में वापस आ सकता है। उसका कारण क्या है? उसका कारण यह है कि Chief Economic Adviser K V Subramanian ने इस पद पर 3 साल रहने के बाद 17 दिसंबर 2021 को इस्तीफा दे दिया। केवी सुब्रमण्यम के जाने के एक महीने के बाद डॉक्टर वी अनंत नागेश्वरन को नया मुख्य आर्थिक सलाहकार नियुक्त किया गया। यह घोषणा केंद्रीय बजट और आर्थिक सर्वेक्षण की प्रस्तुति से पहले की गई। मतलब जो बजट आने वाला है और Economic Survey, तो इन दोनों के आने से पहले नए Chief Economic Adviser की नियुक्ति की घोषणा की गई है। 1 फरवरी को वित्त मंत्री संसद में आम बजट पेश करेंगी। अगर हम बात करें नए Chief Economic Adviser की, तो Nageswaran IFMR graduate school of business के डीन और क्रे यूनिवर्सिटी में अर्थशास्त्र के विशिष्ट विजिटिंग प्रोफेसर रह चुके हैं। वे 2019 से 2021 तक भारत के प्रधानमंत्री के आर्थिक सलाहकार परिषद मतलब इकोनॉमिक एडवाइजरी काउंसिल के अंशकालिक सदस्य भी रहे हैं। तो इस प्रकार इस वीडियो में हमने आर्थिक सर्वेक्षण पर एक संक्षिप्त नजर डाली। इसके साथ ही इस वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। आप हमारे साथ बने रहिए नई-नई जानकारियों के लिए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.